नमस्कार मित्रों, मेरा नाम है नमन, आप देख रहे हैं androwide. और रिसेंटली हमने अपने चैनल पे बहुत सारे लैपटॉप्स कवर किए हैं, जैसे नोकिया का प्योर बुक थर्टी थाउजेंड रुपीज में काफी बढ़िया परफॉर्मेंस साथ आता है, इन्फिनिक्स का बाईस हजार वाला windows laptop और एचपी का एक क्रोम बुक जिसमें टच डिस्प्ले मिलता है, एसुस का आरओजी गेमिंग लैपटॉप और एसुस का ही एक वीवो बुक ट्राई किया था। और इसके अलावा हमने प्रीमियम रेंज में सैमसंग गैलेक्सी बुक थ्री थ्री सिक्सटी भी ट्राई किया था। और आज हमारे पास आ चुका है एक और लैपटॉप, ये भी एसुस की तरफ से ही आता है और ये इनकी प्रीमियम नोटबुक सीरीज से है, Asus Zenbook S thirteen OLED। जी हाँ, इसमें OLED display है। इसकी तीन विशेष बातें बताता हूँ आपको पहले, फिर अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगे। और उसके पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो में मात्र दो हज़ार लाइक्स का लक्ष्य है तो लाइक अवश्य करिए। तो पहली बात, ये वाला लैपटॉप काफी बढ़िया लुक एंड फील और डिजाइन के साथ आता है। दूसरा, इसमें एक OLED display है, डुअल स्पीकर है, स्पीकर क्वालिटी बहुत कमाल की है। तीसरा, स्लिम एंड लाइट होने के बावजूद इसकी जो परफॉर्मेंस है वो काफी बढ़िया है। हाँ, ये वाला लैपटॉप गेमिंग के लिए नहीं बना। और ये एक स्लीक सा बैग मिलता है, मतलब जिसमें आप लैपटॉप रख सकते हैं, ये काफी बढ़िया लगा मुझे। ज़ेनबुक ज़ेनबुक लिखा हुआ है इसमें, ऐसे रख के आप इजीली कैरी कर सकते हैं। ये भी काफी स्ट्रांग है, काफी सही है भाई। वैसे लगभग पिछले दो महीनों से मैं सैमसंग गैलेक्सी बुक थ्री थ्री सिक्सटी को यूज कर रहा हूँ अपना प्राइमरी लैपटॉप बना के। हाँ, बीच बीच में हम स्विच करते हैं अलग अलग लैपटॉप्स में रिव्यू के लिए या फिर यूज करने के लिए, बट अभी कुछ दिनों से मैं इस वाले लैपटॉप को यूज कर रहा हूँ अपना प्राइमरी लैपटॉप बना के। सबसे पहले ये वाला लैपटॉप आया था तो भाई जाहिर सी बात डिजाइन पे नजर गई, काफी लाइट वेट और काफी स्लिम लैपटॉप बनाया है ये। फुल एल्यूमिनियम बिल्ड मिल जाती है इसमें, मैग्नीशियम एल्यूमिनियम एलॉय लिड दी गई है इसमें। यहाँ पे सेरेमिक टाइप की फिनिश दी गई है और ये जो लाइंस दी गई हैं भाई साहब एकदम अलग सा लुक देती हैं और हाथ में पकड़ के एकदम लाइट फील होता है। एक किलो इसका मात्र वेट है और थिन एंड लाइट लैपटॉप होने के साथ साथ इसको मिलिट्री ग्रेड ड्यूरेबिलिटी सर्टिफिकेशन मिला हुआ है। सिंगल हैंड से लिड को आप इजीली ओपन कर सकते हैं और ये 180 डिग्री तक मतलब रोटेट होती है यहाँ तक। और लिड को जब आप ओपन करते हैं तो यहाँ पे डिस्प्ले के पीछे जो पार्ट लगा हुआ है यही ऐसे ऊपर उठता है, नीचे जाता है। वैसे थिन एंड लाइट लैपटॉप है बट यहाँ पे जो कीबोर्ड ट्रेवल है ये भी काफी अच्छा लगा और टाइपिंग एक्सपीरियंस ओवरऑल बढ़िया था। साथ ही जो ट्रैक पैड है ये एकदम फुली फंक्शनल है और एकदम स्मूथ है। सबसे बड़ी बात कि ये साइज में भी बड़ा है और यहाँ पे कैमरा और माइक्रोफोन को ऑफ करने का बटन भी मिलता है और स्निपिंग टूल का शॉर्टकट की भी मिल जाता है इसमें और माई एसुस एप्लीकेशन को एक्सेस करने की शॉर्टकट की भी यहाँ पे मिल जाती है। अच्छा, पोर्ट्स की बात करते हैं तो लेफ्ट साइड में यहाँ पे H D M I two point one port मिल जाता है, दो Thunderbolt four U S B type C port मिल जाते हैं जो कि चार्जिंग और डिस्प्ले आउट को भी सपोर्ट करते हैं। राइट साइड में एक U S B type A port मिल जाता है और एक हेडफोन माइक कॉम्बो। पीछे से देखते हैं तो यहाँ पे हवा जाने के लिए छेद दिए गए हैं दो, बट हवा बाहर निकालने का जुगाड़ बड़ा स्मार्टली दिया गया है। जैसे ही इसको ओपन करते हैं तो एक्चुअली एग्जॉस्टमेंट यहाँ पे है, तो जब आप इसमें काम कर रहे होंगे या कभी भी फिंगर्स या फिर हैंड ऐसे रखेंगे तो आपको हीट इस साइड नहीं फील होगा, तो हीट यहाँ से ऐसे निकल जाती है। अगर आपने मेरी सैमसंग गैलेक्सी बुक थ्री सिक्सटी वाली वीडियो देखी हो तो उसमें मैंने आपको बताया था कि स्पीकर क्वालिटी मेरे को कम अच्छी लगी, उसमें जो स्पीकर थे वो नीचे की तरफ दिए गए थे। तो इस वाले लैपटॉप में ये चीज काफी अच्छी लगी कि स्पीकर यहाँ पे मिल जाते हैं साइड में, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे। प्लस ये स्पीकर डॉल्बी एटमॉस के साथ भी आते हैं। हरमन कार्डन ने इनको ट्यून किया हुआ है। बाय डिफॉल्ट भी लाउडनेस और साउंड क्लैरिटी बहुत अच्छी है इसकी। जनरली लैपटॉप में बहुत अच्छे स्पीकर देखने को नहीं मिलते, बट इस वाले लैपटॉप में बहुत अच्छा स्पीकर देखने को मिला है। प्लस आप माई एसुस एप्लीकेशन में जाके वॉल्यूम बूस्टर को भी यूज कर सकते हैं, जो कि वॉल्यूम को और ज्यादा बूस्ट कर देता है। तो स्पीकर क्वालिटी भाई एक नंबर है। अच्छा, हीटिंग की बात करते हैं तो डेफिनेटली इस वाले एरिया में हीट होता है जब हमने इसको यूज किया मल्टीटास्किंग करने के लिए, जैसे कि फोटोशॉप का भी यूज कर लिया इसमें, या फिर मल्टीपल क्रोम टैब्स खोल लिए, तो हीट तो फील होता है और फैन की स्पीड भी फील होती है। आज के टाइम पे भाई गर्मी भी बहुत ज्यादा है। हालांकि माई एसुस एप्लीकेशन में जाके आप फैन स्पीड को थोड़ा सा कंट्रोल कर सकते हैं, बट उसके अकॉर्डिंग परफॉर्मेंस भी थोड़ा ऊपर नीचे होगी। अब डिजाइन के बाद दूसरी हाईलाइट जो इस वाले लैपटॉप की है वो है इसकी डिस्प्ले। इसमें एक ओलेड डिस्प्ले मिलती है, 13.3 इंचेस स्क्रीन साइज है। यहाँ पे डिस्प्ले कॉन्फ़िगरेशन वाइज कोई कमी देखने को नहीं मिलेगी। डॉल्बी विजन का सपोर्ट मिल जाता है, 10 बिट कलर डेप्थ का सपोर्ट है। हाँ, ओलेड डिस्प्ले है तो एंटी ग्लेयर नहीं है। बाकी 100% DCI P3 colour gamut को सपोर्ट करती है। कलर एक्यूरेसी काफी अच्छी है इसकी। 550 निट्स की ब्राइटनेस भी मिल जाती है, अच्छी खासी ब्राइट डिस्प्ले है और डिस्प्ले का एस्पेक्ट रेशियो 16:10 का है और रेजोल्यूशन भी इसका 2.8K है। बाकी एसुस के कई लैपटॉप ट्राई किए और वहां पे हमने पाया कि इनका जो डिस्प्ले कैलिब्रेशन रहता है बाय डिफॉल्ट वो हल्का वार्म साइड पे रहता है, तो वो चीज यहाँ पे भी मैंने नोटिस करी। और ये एसुस की लूमिना ओलेड डिस्प्ले है। अब लूमिना का सर्टिफिकेशन भी एसुस कुछ रिक्वायरमेंट्स को मीट करने के बाद किसी लैपटॉप की डिस्प्ले को देता है। हाँ, डिस्प्ले में यहाँ पे दो चीजें मुझे थोड़ा कम अच्छी लगी। पहला कि ये एक प्रीमियम लैपटॉप है बट इसमें टच सपोर्ट नहीं मिलता, और दूसरा ये डिस्प्ले 60 हर्ट्ज सपोर्टेड ही है, यहाँ पे 90 हर्ट्ज में भी थोड़ा और बेटर एक्सपीरियंस दे सकता था। बट हाँ, कंटेंट व्यूइंग के लिए, नेटफ्लिक्स एंड चिल करने के लिए या फिर नॉर्मल काम करने के लिए डिस्प्ले एकदम बढ़िया लगी। अब क्योंकि ओलेड डिस्प्ले है तो भाई यहाँ पे बर्निंग इश्यूज भी हो सकते हैं, तो इसके लिए भी माई एसुस एप्लीकेशन में कुछ प्रिवेंशन टेक्निक्स दी गई हैं। परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो इंटेल का latest 13 gen i7 1355U processor लगाया गया है इसमें। 10 कोर्स 12 थ्रेड्स मिल जाते हैं, जहाँ पे दो परफॉर्मेंस कोर्स हैं और 8 इफिशियंसी कोर्स मिलते हैं इसमें। मतलब दो कोर मिलते हैं जो ज्यादा खाना खाते हैं और ज्यादा काम करते हैं, और 8 कोर मिलते हैं जो कि कम खाना खाते हैं और ठीक ठाक काम करते हैं। पतले हल्के लैपटॉप में भाई बैटरी भी बचाना पड़ता है। खैर बैटरी की बात आगे करेंगे, बट उसके पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। और यहाँ पे जो एसएसडी दी गई है वो भी बहुत ज्यादा फास्ट है। PCIe 3 Gen 4 SSD दी गई है, रीड राइट स्पीड बहुत अच्छी है इसकी, और वन टीबी इसकी कैपेसिटी है, और थर्टी टू जीबी की DDR5 RAM मिल जाती है जिसकी की क्लॉक स्पीड 52 मेगाहर्ट्ज है। अब गैलेक्सी बुक 3360 में ऑलमोस्ट यही कॉन्फ़िगरेशन है, रैम उसमें LPDDR4X है, और उस लैपटॉप को भी काफी दिन से यूज कर चुका हूँ और इस वाले को भी यूज कर रहा हूँ, तो यहाँ पे रेगुलर यूज हो या फिर थोड़ा बहुत हैवी यूज भी हो, वहां पे कोई समस्या होती नहीं इसमें। मेरा मेनली काम होता है ब्राउजिंग का और फोटोशॉप का थंबनेल बनाने के लिए, तो यहाँ पे फोटोशॉप भी आराम से चल गया इसमें, और मल्टीपल टैब्स हमने ओपन करी थी उसमें तब भी कोई इशू नहीं होता। थंबनेल पहले बन जाता है ना तो मैं उसको हटा नहीं पाता, दूसरा फिर बनाने लगता हूँ नए टैब में, तो ऐसे मल्टीपल टैब्स हो जाते हैं भाई फोटोशॉप में। और सेम यही दिक्कत क्रोम में भी होती है, 20, 25, 30, 40 टैब्स ओपन हो जाते हैं, तो अब कोई दिक्कत होती नहीं तो कभी बंद भी नहीं करता। तो परफॉर्मेंस मल्टीटास्किंग के लिए काफी अच्छा लैपटॉप है। वीडियो एडिटिंग भी बेसिक लेवल पे कर सकते हैं आप। बाकी नॉर्मल स्लीप एंड वेक एकदम क्विक है, बूट टाइम एकदम क्विक है। बेंचमार्क की बात करूं तो सिनेबेंच में ये गैलेक्सी बुक से थोड़ा बेटर स्कोर करता है और सेम हमने गीक बेंच स्कोर्स में भी नोटिस किया। बाकी पीसी मार्क टेन के स्कोर्स भी पाँच हज़ार के ऊपर हैं। जाहिर सी बात है रेगुलर नॉर्मल यूसेस में जिसके लिए बनाया गया है कोई इशू नहीं होने वाला, एकदम प्रीमियम ग्रेड एक्सपीरियंस मिल जाएगा। हाँ, गेमिंग करनी है तो निसंदेह उसके लिए एसुस की ही दूसरी लाइनअप है या दूसरे ब्रांड्स के गेमिंग लैपटॉप्स आते हैं। अब इनकी टारगेट ऑडियंस भाई गेमर्स होते ही नहीं है। यहाँ पे डेडिकेटेड कोई जीपीयू भी नहीं होता, इंटेल का ही आईरिस एक्सी जीपीयू मिलता है इसमें भी, या फिर सीपीयू इंटेंसिव गेम्स को आराम से खेल सकते हैं, अदरवाइज ये गेमिंग वाला लैपटॉप नहीं है। वैसे कीबोर्ड बताना भूल गया, ये बैकलिट वाला कीबोर्ड है। बैटरी इसमें 63 वॉट आवर्स की दी गई है। अब हमने जब इसको बैटरी पे टेस्ट किया तो ये छह से सात घंटे के अराउंड का बैकअप दे रही है हमें मिक्स्ड यूसेस में।
बाकी इसमें फुल एच डी वेबकैम मिल जाता है, तो कुछ इस टाइप की क्वालिटी आपको विंडोज में मिल जाएगी और माइक क्वालिटी भी आप सुन सकते हैं। ऑनलाइन मीटिंग वीटिंग करने में आपको कोई ऐसी समस्या नहीं होगी।
बाकी सिक्योरिटी के लिए यहाँ पे फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं मिलता है, यहाँ पे डेडिकेटेड कैमरा सेंसर मिल जाता है Windows hello face sign in के लिए, जो कि काम सही करता है, बट फिंगरप्रिंट स्कैनर में भी दे सकते थे क्या। कनेक्टिविटी के लिए वाईफाई सिक्स ई और ब्लूटूथ फाइव पॉइंट टू का सपोर्ट मिलता है इसमें। विंडोज इलेवन होम पे चल रहा है ये, और साथ ही माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2021 का लाइफ टाइम subscription मिलता है इसमें। तो ओवरऑल इस वाले लैपटॉप को यूज करके मुझे क्या समझ में आता है, कंक्लूजन की बात यदि हम करते हैं, निष्कर्ष की बात करते हैं, तो ये वाला लैपटॉप देखिए थोड़ा सा प्रीमियम सेगमेंट के यूजर्स को टारगेट करता है, जिनको कि थोड़ा सा लाइट वेट और इजी टू कैरी लैपटॉप चाहिए, थिन एंड लाइट वाला, जहाँ पे परफॉर्मेंस और बाकी फीचर्स से बहुत ज्यादा कॉम्प्रोमाइज ना हो, और प्लस उन्हें एक प्रीमियम windows laptop ही चाहिए, लाइक मैकबुक उनको नहीं चाहिए। बाकी भाई एसुस अलग अलग वर्ग विशेष के लिए, अलग अलग उपभोक्ताओं के लिए भाई लैपटॉप्स मैन्युफैक्चर करते हैं। जैसे ये वाला थोड़ा प्रीमियम कैटेगरी में चला गया, बाकी इनकी आर ओ जी और टफ सीरीज आती है गेमिंग के लिए, इनकी वीवो बुक आती है जो कि नॉर्मल कंज्यूमर्स को टारगेट करती है। हाँ, इसकी जो प्राइसिंग है वो एक लाख पचास हजार रुपए के आसपास है। अभी के टाइम पे इसकी प्राइसिंग मुझे थोड़ा सा ज्यादा इसलिए लग रही है क्योंकि सैमसंग गैलेक्सी बुक थ्री थ्री सिक्सटी में जो है टच डिस्प्ले भी मिल जाती है, फीचर्स थोड़ा सा ऊपर नीचे हैं बट उसमें टच डिस्प्ले मिलती है, साथ में सैमसंग के इकोसिस्टम फीचर्स भी उसके अंदर काफी सारे मिल जाते हैं, और वो आई थिंक एक लाख चौंतीस हजार रुपए के अंदर प्राइस करी गई थी। बट आने वाले टाइम में इसका प्राइस अगर कम होता है तो डेफिनेटली एक अच्छा प्रीमियम सेगमेंट का लैपटॉप है ये। और अगर डिजाइन स्पीकर की बात करते हैं तो निसंदेह यहाँ पे एसुस मच बेटर लगा।